हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Jobs Humsafar पे। तो फ्रेंड्स, कई दिनों से कई स्टूडेंट के द्वारा एक क्यूरीज आ रही थी कि सर BPSC 67वीं एप्लीकेशन फॉर्म की सुधारने की जो तिथि है कब आएगी, क्या यह मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो चलिए इस वीडियो को यहीं से स्टार्ट करते हैं। अब वो मौका आ गया है, यदि आपने फॉर्म को गलती से कुछ गलत भर दिया है तो आप उसे करेक्ट कर सकते हैं। तो बीपीएससी के द्वारा ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है, उस नोटिफिकेशन को देखेंगे और सारा कुछ क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, यह नोटिस बीपीएससी के द्वारा 17 नवंबर को रिलीज किया गया है, जिसमें लिखा गया है 67वीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा आवश्यक सूचना। 67वीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन भरने की विस्तारित तिथि 19/11/2021 तक की गई है। यानी कि ये फॉर्म भरने का डेट भी 19 तारीख तक बढ़ाया गया था, जो कि आपको ऑलरेडी पता है। तथा ऑनलाइन आवेदन भरने के बाद एडिट करने की विस्तारित तिथि 29/11/2021 तक रहेगी। यानी कि एक क्लियर पहले से ही बीपीएससी के द्वारा किया गया था कि जैसे ही आपका लास्ट डेट होगा फॉर्म भरने का, उससे 10 दिन तक और आपको टाइम मिलेगा फॉर्म को एडिट करने के लिए। इसके बाद आपको फॉर्म भरने के, फॉर्म एडिटिंग करने का ऑप्शन नहीं दिया जाएगा। ठीक है, तो उपयुक्त वर्णित अंतिम तिथि के पश्चात ऑनलाइन आवेदन भरने एवं भरे गए आवेदन को एडिट करने की अनुमति नहीं होगी। यानी 19 तारीख के बाद आपको फॉर्म भरने की अनुमति नहीं मिलेगी और 29 तारीख यानी 10 दिन बाद 19 से आपको उसके बाद फॉर्म एडिटिंग का आपको कोई चांसेस नहीं मिलने वाला है। तो यदि आपने ऑप्शनल कुछ और लेना था, कुछ और भर दिए हैं, या फिर जो भी अन्य समस्याएँ हैं, जैसे कोई किसी का जेंडर ही गलत भरा गया है या किसी का कैटेगरी गलत भरा गया है, तो आप उन सारे चीज़ों को यहाँ पे सुधार कर सकते हैं, फॉर्म को एडिट कर सकते हैं। ठीक है, टोटली आप इस फॉर्म को एडिट कर सकते हैं 29 तक। तो चलिए, यदि आपके मन में कुछ और क्यूरीज है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, उन क्यूरीज को दूर किया जाएगा। और at the end of this video फिर से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलिए friends, thanks for watching this video और आशा करते हैं कि आप 67वीं प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी समुचित रूप से कर रहे होंगे। चलिए, धन्यवाद।